दिनांक 26 मई 2021 को अभ्यर्थियों के द्वारा ट्विटर पर फिर से एक बार नई प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी करने के लिए सरकार पर दबाव बनाने के क्रम में एक हैशटैग चलाया जा रहा है, जिसे आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, हैशटैग नोटिफाई UPPRT और रिजाइन सतीश जी। अब ये माननीय सतीश जी कौन है? तो उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षा मंत्री हैं श्री सतीश चंद्र द्विवेदी जी। माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी के भाई से जुड़ा विवादित मामला थमने का नाम नहीं ले रहा है और पूरा विपक्ष उन पर हावी है उनके रिजाइन को लेकर के। और अब ट्विटर पर अभ्यर्थियों के द्वारा कैंपेन भी चलाया जा रहा है, क्योंकि वो, वो बेसिक शिक्षा मंत्री हैं, इस वजह से प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती की मांग अभ्यर्थी उन्हीं से कर रहे हैं और दबाव को और ज़्यादा बनाने के क्रम में उन्हीं से रिजाइन की मांग कर रहे हैं अगर प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं होता है। ये सिर्फ बेसिक शिक्षा मंत्री से संबंधित मामला नहीं है, बल्कि पूरे प्रदेश की सरकार एक तरीके से आंतरिक मामलों से ज़्यादा जूझ रही है। स्क्रीन पर आप एक आर्टिकल देख पा रहे होंगे, अगर आज यूपी में चुनाव हो तो 100 से भी कम सीटें आएंगी। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, प्रदेश सरकार की जो साख गिरी है उसको आत्मचिंतन करने के लिए बीजेपी के बड़े लीडर्स की एक बैठक हुई है, जिसमें गृह मंत्री श्री अमित शाह और देश के प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी भी इस पूरी बैठक में सम्मिलित थे और उनके द्वारा इस पर विचार किया जा रहा है कि जो मुख्यमंत्री हैं श्री योगी आदित्यनाथ जी, उनको भी हटाए जाने की संभावनाएं इस आर्टिकल की बातों पर अगर विश्वास किया जाए तो हो रही हैं। यहाँ पर हालांकि इस आर्टिकल में ये भी बातें लिखी गई हैं कि ये ऐसा मामला है जिसमें श्री योगी आदित्यनाथ इतनी आसानी से नहीं मानेंगे और जिस प्रकार से केंद्र सरकार भी पूरी तरीके से विफल रही थी और उनकी भी साख गिरी है, तो एक तरीके से तर्क ये भी दिया जा रहा है कि अगर प्रदेश सरकार की साख गिरी है तो केंद्र सरकार की भी साख गिरी है। जाहिर सी बात है, दोनों सरकारें पूरी तरीके से असफल रही थी कोरोना के सेकेंड वेव को हैंडल करने के संदर्भ में। अब आप लोग के मन में प्रश्न आएगा कि आखिर इन सभी बातों का यहाँ पर चर्चा क्यों हो रहा है और आने वाली प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती में सुपर टेट होगा यानी उससे क्या मतलब है। देखिए, ये सभी आंतरिक मामले और जो प्रदेश सरकार की जो अभी वर्तमान स्थिति है, इन सब का पूरा प्रभाव प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती पर ही पड़ने वाला है। जिस प्रकार से अभी तक प्रदेश सरकार का रवैया रहा है प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती को लेकर के, अगर उनके द्वारा विज्ञापन जारी नहीं किया जाता है तो बहुत बड़ी आश्चर्य की बात नहीं होनी चाहिए। इन सबको लेकर के उत्तर प्रदेश का युवा भी अपने लिए नए विकल्प की तलाश कर रहा है। और जैसा कि आपको ज्ञात होगा, वर्ष 2022 यानी अगले वर्ष ही उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने हैं और अगर इस सरकार का तख्ता पलट हुआ और राज्य सरकार बदल गई और जो पहले पूर्व सरकार थी, मान लीजिए सपा की सरकार थी, अगर वो फिर से सत्ता में आती है तो बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा सुपर टीईटी की परीक्षा पर। क्योंकि उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री माननीय श्री अखिलेश यादव जी के द्वारा जब अध्यापक सेवा नियमावली 1981 में अहम संशोधन करते हुए सुपर टीईटी की परीक्षा को इंट्रोड्यूस किया गया था, उस समय उनके द्वारा इसका भारी विरोध किया गया था। और जैसा कि आपको ज्ञात होगा, सपा सरकार में जो भी भर्तियां प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती के संदर्भ में हुई हैं, उसमें एकेडमिक्स के मार्क्स को वेटेज दिया जाता था और टीईटी के मार्क्स को वेटेज दिया जाता था। सुपर टेट की परीक्षा नहीं होती थी। सुपर टेट की परीक्षा वर्तमान सरकार के आने के बाद से अड़सठ सहायक अध्यापकों की भर्ती से प्रारंभ हुई है। स्क्रीन पर आप एक ट्वीट देख पा रहे हैं जो कि माननीय श्री प्रोफेसर राम गोपाल यादव, जो कि सपा सरकार में एक जाने माने चेहरे हैं, उनके द्वारा आज से लगभग आठ नौ महीने पहले 2020 में ये ट्वीट किया गया था, जिसमें इनके द्वारा ये अहम जानकारी दी गई थी कि चूंकि बहुत ज़्यादा सीटें रिक्त हैं, तीन लाख से ज़्यादा अध्यापकों की सीटें रिक्त थीं उस समय तत्कालीन स्थिति में, जब उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हुई थी, ठीक है। तो उनके द्वारा ये बताया गया था कि नियुक्ति तत्काल होनी चाहिए, इसलिए बिना मुकदमेबाजी के नियुक्ति हो सकती है, बशर्ते यूपी सरकार समस्त टीईटी पास कैंडिडेट्स और समस्त शिक्षा मित्रों को नियुक्ति पत्र देकर ज्वाइन करा दे। आगे से टीईटी को समाप्त करके हाई स्कूल से लेकर के बीटीसी तक के मार्क्स के आधार पर मेरिट का मानक बना करके पारदर्शी तरीके से नियुक्तियां की जाए तत्काल, ताकि न्यायालय कोई बाधा ना बन सके। यहाँ पर इनके द्वारा इसकी पैरवी की गई थी कि जो सुपर टीईटी परीक्षा होती है उसको समाप्त कर देना चाहिए और हाई स्कूल से लेकर के बीटीसी तक के मार्क्स को जोड़ करके मेरिट बना करके और उसी के आधार पर चयन प्रक्रिया कराए जाने के ये पक्ष में थे। साथ ही इन्होंने ये भी बताया कि इससे जो कोर्ट में मामले जाते हैं उसमें पूरी तरीके से विराम चिन्ह लग सकता है। निश्चित तौर पर ऐसी जो पहले भर्तियां होती थी उसमें ऐसा ही प्रावधान था और उसमें सुपर टीईटी के अंकों को नहीं जोड़ा जाता था या यूं कहे कि परीक्षा ही नहीं होती थी। तो अगर प्रदेश सरकार बदलती है तो ऐसे कुछ संभावनाएं हो सकती हैं, क्योंकि जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं वो लगातार इसके विरोध में रहे हैं और वो पहले की प्रक्रिया को ज़्यादा सही मानते हैं और उनकी पूरी सरकार सुपर टीईटी परीक्षा के विरोध में है और अगर सरकार बदलती है तो निश्चित तौर पर ऐसा कुछ संभावनाएं बन सकता है। अब आप लोग के मन में ख्याल आएगा कि अध्यापक सेवा नियमावली में जब संशोधन कर दिया गया तो क्या ऐसा संभव है? बिल्कुल संभव है। देखिए, अध्यापक सेवा नियमावली में संशोधन के लिए सिर्फ एक कैबिनेट मीटिंग करनी होती है और प्रदेश सरकार उसको मंजूरी देने के बाद से अध्यापक सेवा नियमावली उन्नीस सौ इक्यासी में अहम संशोधन किया जा सकता है। तो ये संभावनाएं पूरी हैं कि अगर प्रदेश सरकार बदलती है और पूर्व की सरकार फिर अगले वर्ष चुन करके आती है तो हो सकता है कि सुपर टीईटी की परीक्षा को भी हटा दिया जाए, जिस प्रकार से इनके द्वारा बयान आते रहते हैं। अब आप लोग के मन में प्रश्न ये आ सकता है कि अगर मान लीजिए कि अगले वर्ष सरकार बदल गई और सरकार ने सुपर टीईटी परीक्षा को हटा दिया संशोधन करके, उस कंडीशन में क्या कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया जा सकता है? तो देखिए दोस्तों, कोर्ट कभी भी सरकार के चयन प्रक्रिया के बीच में नहीं आती है। कोर्ट हमेशा ये कहती है कि सरकार के पास पूरा अधिकार है कि चयन प्रक्रिया क्या कुछ रहे, वो राज्य सरकार का मामला है। क्योंकि इसी प्रकार से अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापकों की भर्ती से ठीक पहले जब अध्यापक सेवा नियमावली उन्नीस सौ इक्यासी में अहम संशोधन करते हुए सुपर टीईटी परीक्षा को इंट्रोड्यूस किया गया था, उस समय के अभ्यर्थी भी इस परीक्षा के खिलाफ माननीय कोर्ट गए थे और उन्होंने कोर्ट में ये दलील दी थी कि जब एक बार टीईटी परीक्षा का आयोजन हो चुका है, जो कि शिक्षक पात्रता परीक्षा है, तो फिर सुपर टीईटी परीक्षा को इंट्रोड्यूस करने का क्या कुछ मतलब है। तो उस समय माननीय कोर्ट ने ये टिप्पणी किया था कि ये राज्य सरकार का विषय है और चयन प्रक्रिया क्या रखा जाए ये राज्य सरकार तय करने का उसके पास पूरा अधिकार है। कुल मिलाकर के ये है कि आपको हर परिस्थिति के लिए तैयार रहना होगा और जब भी आपको टीईटी परीक्षा में सम्मिलित होने का मौका मिले, चाहे सीटेट के माध्यम से या फिर यूपीटेट के माध्यम से, तो आप अपने स्कोर को ज़्यादा अच्छा करने की कोशिश करें, क्योंकि अगर भविष्य में कुछ परिस्थितियाँ बदलती हैं और टीईटी के मार्क्स को वेटेज देकर के और एकेडमिक के मार्क्स पर अगर भर्ती को कंप्लीट कराया जाता है तो उस हिसाब से आपके पास टेट मार्क्स में ज़्यादा अंक रहेंगे, तभी आप पूरी तरीके से मेरिट में आ पाएंगे। और इस समय टेट के मार्क्स को वेटेज नहीं दिया जाता तो अभ्यर्थी सिर्फ ये सोचते हैं कि अगर क्वालिफाई भी हो जाता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उस समय अगर स्थितियां बदल गई तो टेट के मार्क्स को ज़्यादा वेटेज मिल सकता है। उम्मीद करता हूं आप सभी के डाउट क्लियर हुए होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।